देश के पाँच राजियों में से चार राजियों में बीजेपी कौमीले भहुमत की खुशी में चारो तरफ भाजपा जश्न मना रही है सिर्मोर जिला मुख्याले नहान में आज भाजपा कारे करताओं ने भाजपा जिलाधियक्ष विने गुपता की अगवाई में मिठाईया बांट कर पार्टी की जीत का जश्न मना आया कारे करताओने शहर के गुन्नो घाट में पटा के फोड़ कर वो मिठाया बांट कर अपनी खुशी जाहिर की मेडिया से बात करते हुए भाजपा जिलाध्यक्ष विने गुपता ने कहा कि चार राज़ियों में मिशिन रिपीट कर भाजपा ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया है वहीं देश में 60 साल तक राज़ करने वाली कॉंग्रिस को करारी शिकर्ष्ट का सामना करना पड़ा है उन्होंने कहा कि जहां चारो राज़ियों में पार्टी ने भारी भहुमत के साथ जीत दर्ज़ की है वहीं उत्तर परदेश और उत्तर खड़ में सरकार रिपीट कर एक इतिहास बनाया है क्योंकि यहां अक्सर अलग अलग पार्टी की सरकार बनती थी उन्होंने कहा कि चार राज़ियों में जीत कश्रे, परधान मंत्री नरेंदर मोधी और सरकार की कल्यान कारी नीतियों और कारे क्रमों को जाता है जिसका सीधा लाब जनता ने उठाया और आज पार्टी को समर्थन देकर सरकार पर अपना विश्वास जताया है जिन पांच राज़ियों के चुनाव उत्तर परदेश, उत्तराखंड, मनीपूर, गोवा और पंजाब इन पांच राज़ियों में चुनाव हुए थे आज उसके नतीजे सामने आए है भारती जनता पार्टी ने उत्तर परदेश, उत्तराखंड, मनीपूर और गोवा में अभूत पूरो जीत दरज की है जैसा सब जानते हैं उत्तर परदेश में योगी जी के नेत्रितों में भारती जनता पार्टी की सरकार थी उत्तराखंड में धामी जी के नेत्रितों में भारती जनता पार्टी की सरकार थी गोवा में साबन जी के नेत्रितों में बीजेपी की सरकार थी और इसी प्रकार से मनीपूर में भारती जनता पार्टी की सरकार थी इन चारों राज्यों में भारती जनता पार्टी ने अभूत पूरो जीत दरज की है और इस जीत का सारा श्रेव मानिय निरेंदर भाई मोदी जी को अधित्यनात योगी जी को जाता है और भारती जनता पार्टी की विकास की जो नीतियें हैं आम जन तक जो विकास की नीतियें भारती जनता पार्टी ने पहुंचाई हैं उसका सरे सारा कसारा योगी, मोधी और नीतियों को जाता है आज भारती जन्ता पार्टी ने उत्र प्रदेश में जहां ये कहा जा रहा था बरसों से उत्राखंडर उत्र प्रदेश में सरकारे रिपीट नहीं कर रही थी इन दोनों राज्यों में बहुत बड़ी जीत भारती जन्ता पार्टी ने दरज की है मैं एक बात की तरफ आप सभी का ध्यान आकरशित करना चाहता हूँ इन पांच राजियों में 690 सीटों पर चुनाव होने जा रहे हुए थे और जो नतीजे सामने आएं बड़ी-बड़ी बातें करने वाली कॉंग्रेस जिसने देश पर 50-60 साल तक कुशाशन किया लगपक 45 सीटों पर 690 में से कॉंग्रेस सीमट के रह गई है ये उसके लिए चरम की गात है बड़े-बड़े दावे करते थे आज इन पांचों में से चार राजियों की जनता ने मोदी जी की नीतियों पर भारती जनता पार्टी की नीतियों पर अपनी मोहर लगाई है मैं पूरे देश वासियों को उत्र परदेश के वासियों को उत्रा खंड के वासियों को और हिमाचल परदेश के वासियों को पूरी की पूरी तरह से हम पूरे रिदय की गहराईयों से बधाई देते हैं और वहीं हम ये विश्वास व्यक्त करते हैं कि जिस परकार से उत्रा खंड उत्र प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी ने मिशन रिपीट पूरा किया है उसी तरह से जब हिमाचल प्रदेश में अक्टूबर नुमंबर में चुनाओं होंगे जैराम जी की नेत्रतों में भारती जन्ता पार्टी हिमाचल प्रदेश में भी अभूत पूरो विज़े दर्ज करेगी ऐसा मेरा हमारा यह विश्वास करते हैं